पहाड़ी पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले मानिकरवाड़ी संभाग से एक हत्या का मामला उजागर हुआ है, जहां छोटे भाई के विवाद में पड़ना मृतक को भारी पड़ गया। इस मामले में आरोपी द्वारा चाकू घोंपकर मृतक की हत्या कर दी गई है, जिससे स्थानीय परिसर में हड़कंप मच गया है। दरअसल 23 अप्रैल की शाम मृतक रोहन देवीलाल डांगे उम्र 24 वर्षीय का भाई रोहित देवीलाल डांगे नंदनवन पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले एक नाले के पास लघु शंका करने गया था। उस बीच कुख्यात नंदकिशोर और कालू कुंभलकर उम्र 40 वर्षीय, जो वाड़ी पुलिस थाना अंतर्गत एमआईडीसी क्षेत्र का निवासी है, मौके पर शराब पी रहा था, जिसके चलते कालू और रोहित के बीच कहा सुनी हुई और यह मामला नंदनवन पुलिस के पास गया। किंतु इस मामले को मामूली समझते हुए नंदनवन पुलिस ने आवश्यक ध्यान दे दिया, जिसके चलते कालू के मन में भड़क रही बदले की आग भड़कने लगी। कालू रोहित को सबक सिखाने की फिराक में ही था कि उसे पेश कालू को पता चला कि रोहित मणिकरवाड़ी संभाग में स्थित खुले मैदान में शराब पी रहा है। मौका पाते ही कालू स्थल पर पहुंचा, जिसके साथ उसके साथी गौरव कालेश्वर उम्र 25 वर्षीय प्रेमनगर निवासी, राजा मनीराम कुंठलवार उम्र 30 वर्षीय प्रेमनगर निवासी, साथी शुभम बेलकर 28 वर्षीय कुख्यात कालू के साथ आए थे, जहां रोहित और कालू के बीच जोरदार बहस हुई, जिसके चलते रोहन अपने भाई को बचाने के लिए मामले में शामिल हुआ। उसे बीच रोहित तो निकल गया, लेकिन वहीं रोहन और कालू के बीच जोरदार बहस हुई, जिसके बाद कालू ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर रोहन के पेट और छाती ऐसी चार जगहों पर चाकू से वार किया। सूचना मिलते ही रोहन को भवानी अस्पताल ले जाया गया, जहां जख्मी की हालत देखते हुए रोहन को मेयो रेफर किया गया, जहां उसकी मौत हो गई। इस मामले में चारों आरोपी गिरफ्तार हैं, जिसकी जानकारी दी वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक रंजीत सिरसाट ने।
अ, दिनांक अठ्ठावीस चार दोन हजार चोवीस रोजी पारडी पोलीस स्टेशन अंतर्गत मानेकरवाडी म्हणून प्लॉट एरिया आहे, त्या भागामध्ये अ, खुनाचा प्रकार घडलेला आहे. त्या खुनामध्ये अ, जे अ, आरोपी चार आहेत आणि जो मयत आहे अ, रोहन डांगे म्हणून यांचा आणि म- रोहन डांगेच्या भावाचा रोहित डांगे यांचा नंदनवन पी एसच्या हद्दीमध्ये काही वाद झाला होता आणि त्या वादाच्या दरम्यान ते पोलीस स्टेशनला अ, त्यांची ती एन सी दाखल आहे. त्याच्यामध्ये अ, रोहन डांगे आणि जो अ, हा कुंभलकर आहे मुख्य आरोपी यांच्यामध्ये काहीतरी अ, नाल्यामध्ये लघवी करण्याच्या याच्यावरनं त्यांचा एकमेकांशी वाद झाला होता. त्याच्यामुळे त्यांनी जो अ, या गुन्ह्यातील जो मर्डरच्या गुन्ह्यातील मुख्य आरोपी आहे अ, नंदकिशोर अ, श- कुंभलकर यां हा त्याला मारण्यासाठी शोधतच होता. अनायसे त्याला कालच्या रोजी घटनेमध्ये तो अ, या मानेकरवाडी प्लॉट एरियामध्ये त्याला भेटला आणि तो अ, त्यावेळेला त्यांनी त्याच्यावरती चाकूने आणि त्याच्याबरोबर इतर जे साथीदार होते अ, गौरव कालेश्वरवार, राजा कुंदलवार आणि शुभम बेलेकर या चौघांनी मिळून त्याचा मर्डर केलेला आहे.
इस पूरे मामले को खंगाला जाए तो कहीं ना कहीं नंदनवन पुलिस की लापरवाही प्रतीत होती है। यदि 23 अप्रैल की इस मामले को गंभीरता से लिया गया होता तो यकीनन आज यह विवाद इतना नहीं भड़कता और किसी की जान नहीं जाती। बहरहाल इस मामले में आगे की जांच जारी है, जिसमें दोषियों को क्या सजा मिलती है यह देखना रोचक रहेगा। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरी की रिपोर्ट।